Hello my dear friends, this is Akanksha Singh. Welcome you on YouTube channel WaytoJRF. And कैसे हैं आप सब? आज का जो टॉपिक है, सीरीज़ है, वो series number 12, mock test series number 12। तो इसके पहले जो सीरीज़ आ चुकी है उन्हें अभी तक आपने नहीं देखी है तो उनको ज़रूर देखिएगा। एंड mock test series का पूरा प्लेलिस्ट है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप सारी प्लेलिस्ट, सारी सीरीज़ एक प्लेलिस्ट में एक साथ आप वहाँ से देख सकते हैं। And I am pursuing my PhD from Vasantrao Naik Marathwada Agriculture University, Maharashtra. And I had qualified both NET and SRF. And description में टेलीग्राम चैनल का लिंक भी दिया है, तो वहाँ से आप टेलीग्राम, टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको सारे पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएंगे। एंड साथ में जो मैं लेक्चर वीडियोस प्रोवाइड कर रही हूँ उसका भी प्ले, जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहाँ से वो लेक्चर वीडियोस का लिंक, लिंक भी चेक कर सकते हैं। और बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि क्वेश्चन हिंदी में भी दीजिए, तो हिंदी में क्वेश्चन दिया है, बट कहीं कहीं पे हो सकता है कि हिंदी में कुछ मिस्टेक हो, तो आप उसको देख लीजिएगा। What is the term used for printing process where area are covered with wax? जो अगर कपड़ा कोई है उसको प्रिंट कर रहे हैं और प्रिंटिंग में जो पोर्शन, कुछ पोर्शन को वैक्स से कवर कर देते हैं या मोम से कवर कर देते हैं, तो वो एरिया कवर नहीं हो, वो एरिया प्रिंट नहीं होता है, और जो एरिया कवर नहीं करते हैं वो प्रिंट हो जाता है। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Brocade, block, batik, none of these. तो जो बाटिक प्रिंटिंग होती है एक टाइप की प्रिंटिंग है जिसमें कपड़े को वैक्स से कवर कर दिया जाता है और जहाँ जहाँ पे प्रिंट देना होता है वहाँ पे वैक्स की कवरिंग नहीं करते हैं, इसको बोलते हैं batik printing. The next question is which among the following fibre look like animal fur? इनमें से कौन सा फाइबर है जो एनिमल फर, जो एनिमल के हेयर्स होते हैं, फर होते हैं, उन-, उसके जैसा दिखता है? Options are flax, fox, crepe and velvet. And जो करेक्ट आंसर है वो है फॉक्स। फॉक्स एक टाइप का फाइबर है जो एनिमल फर के जैसा दिखता है। The next question is this tool protects your finger when you sew by hand. जब हाथ से सिलाई करते हैं, वो निडल लेके हाथ से सिलाई करते हैं, तो वो निडल जो है उंगली में लगती है, तो ये जो चोट लगती है उंगली में, उससे ये चोट से प्रिवेंट करने के लिए उंगली में एक टूल पहनते हैं, उसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन है thimble, sewing gauge, thread, rotatory cutter. जो करेक्ट आंसर है वो है थिम्बल। एक चौड़ी सी रिंग जैसा होता है जिसको उंगली में पहनते हैं, जिससे वो उंगली में जो है चोट नहीं लगने देती है, उसको बोलते हैं thimble.
The next question is which fibre are obtained by blending natural and synthetic fibre are called. ऐसे फाइबर जो नेचुरल फाइबर और सिंथेटिक फाइबर को मिक्स करके बनाए जाते हैं उनको क्या कहते हैं? किसी चीज़ को ब्लेंड करना मीन्स मिक्स करना, दो चीज़ें एक साथ अगर ब्लेंड कर रहे हैं दैट इज़ मिक्सिंग, उनको मिक्स करना। तो जो इससे जो नेचुरल और सिंथेटिक फाइबर को मिक्स करके या ब्लेंड करके जो नया फाइबर बनेगा उसको बोलते हैं मिक्स्ड फाइबर। तो mixed fibre is the correct answer. जब दो चीज़ों को एक साथ मिलाएंगे तो उनको ब्लेंड करना या मिक्स करना, मिक्सी में दो चीज़ें अगर मिला रहे हैं तो उसको मिक्सिंग ही तो कहते हैं ना कि मिक्स कर रहे हैं। सो दो चीज़ें जब दो फाइबर जब नेचुरल फाइबर और सिंथेटिक फाइबर को मिला के एक नया फाइबर बनता है तो वो मिक्स्ड फाइबर होता है, क्योंकि इसमें नेचुरल नेचर फाइबर भी प्रेजेंट होता है और सिंथेटिक फाइबर भी प्रेजेंट होता है। The next question is which of the following is use for making gunny bags. ये जो गनी बैग्स होते हैं ये जो जब ज़्यादा स्केल पे सामान लाइक जैसे गेहूँ हो गया, चावल हो गया, इन सब चीज़ों को पैक करने के लिए जो बड़े-बड़े बैग्स बनाए जाते हैं उनको गनी बैग्स बोलते हैं। और ये बैग किस चीज़ से बनाए जाते हैं? Option is cotton, jute, wool and polyester. तो जो करेक्ट आंसर है वो है जूट। ये जो गनी बैग्स हैं, बड़े-बड़े बैग्स, ये जूट के बनाए जाते हैं क्योंकि ये नेचुरल फाइबर एक तो नेचुरल है, उसके बाद अगर ये बहुत लॉन्ग टाइम तक ऐसे ही उनको छोड़ दिया तो वो नेचर के साथ डिकम्पोज हो जाएंगे, तो कोई हार्मफुल इफेक्ट भी नहीं छोड़ते हैं। इसलिए गनी बैग्स जो है वो जूट से बनाए जाते हैं, जो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली होते हैं और कैरी करने में इजी होते हैं। The next question is the process of cultivating silk worm is called. जो सिल्क वर्म होते हैं जिनसे सिल्क फिलामेंट हमें मिलता है, तो इन सिल्क, सिल्क वर्म को जो कल्टीवेशन की प्रोसेस है, जो उनकी सिल्क वर्म की पूरी लाइफ साइकिल है, उसके बाद जो फिलामेंट मिलता है, इस पूरी प्रोसेस को, ये जो होल प्रोसेस है फ्रॉम सिल्क वर्म से लेके फिलामेंट के हार्वेस्टिंग तक, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Options are sericulture, carding, drawing, spinning. तो जो करेक्ट आंसर है वो है सेरिकल्चर। एंड ये कार्डिंग, ड्राविंग, स्पिनिंग ये तो मेथड्स है ना फाइबर से, फाइबर से फैब्रिक बनाने के, जो थ्रेड बनाने के जो ये स्टेप्स हैं ये सब। Then the next question is yarn is made from very thin strand called. जो यार्न, यार्न मीन्स थ्रेड, या जो धागा जो है बहुत पतले पतले ऐसे स्ट्रैंड से मिलके बना होता है, और इन स्ट्रैंड्स को क्या कहते हैं? Options are fibres, looms, sliver and weft. जो करेक्ट आंसर है वो है फाइबर्स। जब बहुत सारे ये फाइबर्स हैं इनको मिलाएंगे तो बनेगा यार्न। ये लूम, लूम तो एक इक्विपमेंट है या फिर डिवाइस है जिस पे फाइबर फैब्रिक बनाया जाता है। स्लाइवर एंड वेफ्ट तो वार, वार्प एंड वेफ्ट ये, ये भी यार्न्स हैं। स्लाइवर एक प्रोसेस है जिसमें फाइबर को जो थ्रेड बन रहा है ना, ये उसको एक इक्विवेलेंट, एक इक्वल थिन फाइननेस या थिकनेस प्रोवाइड करना, उसको बोलते हैं स्लाइवर। बहुत सारे फाइबर्स को मिला के बनता है जो, तब यार्न बनता है। लाइक स्टेपल फाइबर हो गए, फिलामेंट फाइबर हो गए। तो जब फाइबर्स को एक साथ ट्विस्ट किया जाता है तब वो बनते हैं yarn. The next question is which of the following is not a natural fibre. इनमें से कौन सा नेचुरल फाइबर नहीं है? Option are cotton, nylon, flax, wool. जो करेक्ट आंसर है वो है नायलॉन। नायलॉन जो है सिंथेटिक फाइबर है। Cotton cellulosic natural fibre, flax ये भी सेलुलोजिक नेचुरल फाइबर जो लिनन से मिलता है, वूल ये एनिमल फाइबर प्रोटीन बेस का, ये भी नेचुरल फाइबर है। Next is the fibre which has a mineral origin. ऐसा फाइबर जो मिनरल से बनता है, और अभी तक नेचर में सिर्फ एक ही ऐसा फाइबर है जो मिनरल ओरिजिन का है और वो है asbestos. Asbestos is the natural mineral fibre. अभी तक जो नेचुरल फाइबर है, नेचुरल मिनरल फाइबर है, वो सिर्फ एस्बेस्टस ही है। सिल्क प्रोटीन से बनता है, फ्लैक्स सेलुलोज का बना होता है, एक्रेलिक ये सिंथेटिक फाइबर है। The next is human development is affected by heredity and environment, both A and B, none of these. तो जो ह्यूमन डेवलपमेंट है वो हेरिडिटी और एनवायरनमेंट दोनों से अफेक्टेड होता है। कि हेरिडिटी मीन्स जो पेरेंट्स में जो जीन थे वो ट्रांसफ़र होकर, वो जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफ़र होके बच्चों में आएगा। तो लाइक अगर पेरेंट्स की हाइट अच्छी है, दे आर हेल्दी, तो जो ऑफ स्प्रिंग्स होंगे, जो बच्चे होंगे, वो भी उनकी हाइट अच्छी होगी, वो हेल्दी होंगे। और एनवायरनमेंट मीन्स जहाँ पे वो रह रहे हैं उनके आसपास की कंडीशन कै-, कैसी है, उनकी सोसाइटी कैसी है, सोशल कल्चर्स कैसे हैं वहाँ पे, तो उसका इफेक्ट भी पड़ता है। तो हेरिडिटरी और एनवायरनमेंट दोनों का इफेक्ट पड़ता है ह्यूमन डेवलपमेंट पे। The next question is the method of developing a pattern from body measurement is called. जो बॉडी मेजरमेंट लेके उसके बाद कोई पैटर्न डेवलप करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? Clothing construction, pattern making, drafting, all options are wrong. जब बॉडी मेजरमेंट लेके उसके बाद कंस्ट्रक्शन करना, उसके बाद पैटर्न बनाना, उसको कहते हैं drafting. Draping means direct body के ऊपर कपड़ा ड्रेप कर देना और वहीं से मेजरमेंट ले लेना डायरेक्ट, उसको बोलते हैं ड्रेपिंग। एंड क्लॉथिंग कंस्ट्रक्शन, जब उसकी स्टिचिंग करते हैं उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्शन। पैटर्न मेकिंग मीन्स जो मेजरमेंट्स ले लिया है उसके बाद उसके अकॉर्डिंग जैसे एक कोई मेजरमेंट लिया, उसको बल्क में कुछ बनाना है तो उसके लिए अलग-अलग पैटर्न्स बनाना, उसको बोलते हैं पैटर्न मेकिंग। एंड ड्राफ्टिंग होता है कि बॉडी मेजरमेंट लेके उसके बाद पैटर्न को डेवलप करना is drafting.
The next is integrated child development service was started in the year. जो इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस, इसको आई सी डी एस भी बोलते हैं, ये स्टार्ट हुआ था सेकेंड अक्टूबर 1975 में। और आई सी डी एस में जो प्री स्कूलर्स होते हैं लाइक थ्री टू सिक्स ईयर के children, pregnant women, lactating mother, इन सबको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं और उनको न्यूट्रिशन के बारे में अवेयर करते हैं। प्री स्कूलर की जो एजुकेशन है, एजुकेशन को लेके, तो ये सब एम्स हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं आई सी डी एस के कि जो प्री स्कूलर्स हैं उनको उनकी एजुकेशन, वो जो आंगनवाड़ी वाले चलते हैं तो आंगनवाड़ी जो है आई सी डी एस के अंडर में आता है। तो जो प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग मदर है उनके हेल्थ चेकअप करना, उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, ये सब आई सी डी एस के अंदर में आता है। Next question is nutritional adequacy of the diet is according to. जो आर डी ए जो बनाई जाती है या फिर आर डी ए के अकॉर्डिंग जो डाइट बनाई जाती है तो वो किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है कि ऐसे क्या-क्या फैक्टर्स हैं जिसके अकॉर्डिंग डाइट बनाते हैं। लाइक अगर आपको किसी की डाइट बनानी है तो आप देखेंगे कि वो पर्सन क्या करता है, उसकी एज क्या है, हाइट क्या है, जेंडर क्या है, तो वही सब देखते हैं कि एज, पर्सन की एज क्या है, जेंडर क्या है, एक्टिविटी पैटर्न क्या है, मीन सेडेंटरी वर्कर है, लाइट वर्कर है, हैवी वर्कर है, पर्सन की एज क्या है, मीन्स थ्री टू सिक्स ईयर है या फिर मॉडरेट एडल्टहुड है या ओल्ड पर्सन है, क्या है, और जेंडर मेल है फीमेल है। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं डाइट को अफेक्ट करते हैं। जो डाइट बनाई जाएगी या डाइट में न्यूट्रिएंट कैसे होने चाहिए, क्या कैसे न्यूट्रिशनल डाइट है, तो ये सारे फैक्टर्स हैं वो अफेक्ट करते हैं डाइट की, डाइट की न्यूट्रिशनल एडिक्वेसी को। The next question is nutrients help in body growth, development, maintenance and all the above. तो न्यूट्रिएंट्स हैं वो किन किन फैक्टर्स में हेल्प करते हैं, तो बॉडी ग्रोथ में भी हेल्प करते हैं, लाइक प्रोटीन, न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, विटामिन्स हो गए, मिनरल्स हो गए, ये सब न्यूट्रिएंट्स हैं। तो प्रोटीन जो है वो बॉडी ग्रोथ और डेवलपमेंट में हेल्प करता है क्योंकि प्रोटीन से टिश्यू बनते हैं। जब टिश्यू हेल्दी रहेंगे, टिश्यू का फॉर्मेशन होता रहेगा तो बॉडी की ग्रोथ भी बढ़ेगी, डेवलपमेंट होगा। मेंटेनेंस के लिए विटामिन और मिनरल्स जो हैं ये बॉडी के मेंटेनेंस में हेल्प करते हैं। तो all the above are the correct answer. Next question is tenacity of a fibre is directly related to. Tenacity means strength, tenacity means strength जो है फाइबर की वो कैसे रिलेटेड होती है। तो बहुत सारे मोनोमर्स मिलके, जैसे एक एक सिंगल यूनिट इज मोनोमर और बहुत सारे मोनोमर मिलके बनते हैं पॉलीमर। अब जो पॉलीमर बनते हैं तो एक long chain, chain of monomer is known as polymer. तो बहुत सारे मोनोमर मिलके एक चेन बनाएंगे, उसको बोलते हैं पॉलीमर। तो पॉलीमर की लेंथ कैसी है, ज़्यादा लेंथ होगी वो इजीली ब्रेकेबल होंगे। Then orientation and strength, जो पॉलीमर है उनकी ओरिएंटेशन कैसा है, लाइक अमरफस है या क्रिस्टलाइन है। अमरफस में मैं इस दूर दूर ऐसे अरेंजमेंट है, क्रिस्टलाइन में मीन्स बिल्कुल ऐसे पास पास अरेंजमेंट है। तो ये ओरिएंटेशन पे भी डिपेंड करता है। अगर अमरफस होगा तो इनके बीच का जो अट्रैक्शन बॉन्ड, अट्रैक्टिंग बॉन्ड है जो एक दूसरे को बांध के रखा है तो वो वीक होगा, और क्रिस्टलाइन है इनमें बहुत पास पास से सब मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है तो इनके बीच की जो फोर्स है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो भी ज़्यादा होगा, तो इनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। Same interpolymer force of attraction यहाँ पे यही दिया है कि अगर अमरफस होंगे, ये इनके जो मॉलिक्यूल्स हैं ये दूर दूर होंगे, कोई एक सीक्वेंस में नहीं होंगे, तो इनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो वीक होगा। बट अगर क्रिस्टलाइन फॉर्म में होंगे, बिल्कुल पास पास एक सीक्वेंस में अरेंज्ड होंगे, तो इनका जो इंटरपॉलीमर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो अच्छा होगा। तो ये ऑल द अबव सारे ऑप्शन जो हैं वो अफेक्ट करते हैं फाइबर की स्ट्रेंथ को या टेनासिटी को। The next question is pasteurization is a कैसा ट्रीटमेंट है? पास्चराइजेशन जो है वो एक कैसा ट्रीटमेंट है? तो जो पास्चराइजेशन है वो हीट ट्रीटमेंट है, बट इसमें एक चीज़ याद रखने वाली ये है कि पास्चराइजेशन में हीट ट्रीटमेंट है, लाइक मिल्क का एग्जांपल ले लो, मिल्क में जब पास्चराइजेशन प्रोसेस होती है, हीट ट्रीटमेंट होने के बाद तुरंत उसमें एक कूलिंग प्रोसेस की जाती है। तो पास्चराइजेशन का मेन फैक्टर है ये कि हीट ट्रीटमेंट के बाद जो भी प्रोडक्ट को हीट ट्रीटमेंट किया है, आफ्टर हीट ट्रीटमेंट उसमें उसको रैपिड कूल करते हैं, क्योंकि बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो हीट सेंसिटिव नहीं होते हैं, वो हीट में डिस्ट्रॉय नहीं होते हैं। लाइक अगर कोई जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो कोल्ड, वो मतलब फ्रीजिंग, अगर लो टेम्परेचर हो रहा है तो लो टेम्परेचर पे डिस्ट्रॉय होता है या डिस्ट्रक्शन होता है उसका, तो वो हीट सेंसिटिव नहीं होंगे, वो हीट में डिस्ट्रॉय नहीं हुए। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हीट में डिस्ट्रॉय नहीं हुए हैं वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डिस्ट्रॉय करने के लिए रैपिड कूलिंग किया जाता है, जैसे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म कोल्ड टेम्परेचर में सर्वाइव नहीं कर सकते हैं तो वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे ही रैपिड कूलिंग होगा वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट होते हैं। इसीलिए पॉस्चराइजेशन प्रोसेस में हीट ट्रीटमेंट के बाद रैपिड कूलिंग से उसको फॉलो किया जाता है कि जैसे ही हीट ट्रीटमेंट कंप्लीट हुआ, after heat treatment sudden rapid कर, रैपिड कूलिंग करते हैं। And mainly pasteurization is a heat treatment. And video अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर जाइएगा। एंड थैंक यू। ये मेरा फेसबुक पेज है तो आप मुझे यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा यूट्यूब चैनल है WaytoJRF, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एंड वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, take care, bye bye.